नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में छात्रों ने की 19 दिसंबर को रांची बंद का आह्वान। राज्य सरकार की नियोजन नीति एक बार फिर रद्द होने के विरोध में नाराज छात्रों ने उग्र प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारी छात्र मोराबादी से चलकर अल्बर्ट एक्का चौक पहुंचे। यहां पर उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का पुतला जलाया तथा नारेबाजी की। बता दें 19 दिसंबर को रांची बंद का आह्वान किया गया। बंद को सफल बनाने के लिए छात्रों से रांची पहुंचने की अपील की गई। मोराबादी मैदान स्थित बापू वाटिका में 18 दिसंबर को बैठक होगी, जिसके बाद बंद को सफल बनाने पर रणनीति तैयार की जाएगी। प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि हेमंत सरकार सुनियोजित तरीके से जानबूझकर रोजगार नहीं देना चाहती है। नौकरी देने की मंशा नहीं रखते हुए ऐसी नियोजन नीति बनाई गई जो आगे चलकर रद्द हो जाए। इस अवसर पर योगेंद्र चंद्र भारती, चंदन, पुष्पा, अमित सहित काफ़ी संख्या में विद्यार्थी उपस्थित थे। वहीं प्रदर्शन व पुतला दहन के कारण अल्बर्ट एका चौक पर ट्रैफिक व्यवस्था अस्त व्यस्त हो गई थी। Jharkhand में दिल्ली की श्रद्धा मर्डर जैसा कांड, रबिका के कर दिए बारह टुकड़े। दिल्ली की श्रद्धा वालकर हत्याकांड की लोमहर्षक घटना को पूरा देश अब तक भूला भी नहीं था कि साहेबगंज के बोरियो में इसी तरह की रोंगटे खड़े करने वाली घटना सामने आई है। बता दें, यहाँ बारह वर्ष की आदिम जनजाति महिला को कटर से बारह टुकड़ों में काट डालने का मामला सामने आया है। मृतक महिला का नाम रबिका पहाड़ीन है। यह महिला बोरियो थाना क्षेत्र के गोड्डा पहाड़ की रहने वाली थी। वह शादी के बाद पति दिलदार अंसारी के साथ बेलटोला स्थित घर पर रहती थी। दिलदार को हिरासत में लेकर पुलिस पूछताछ कर रही है। बता दें, बोरियो थाना प्रभारी जगन्नाथ पान के अनुसार महिला का छत विछत शव शनिवार शाम छः बजे बोरियो थाना क्षेत्र के संथाली मोमिन टोला स्थित एक पुराने बंद घर और उसके बाहर से बारह टुकड़े को बरामद कर लिया गया है। हालांकि महिला का सिर और शरीर के कुछ अंग अब तक बरामद नहीं किए गए हैं। नक्सलियों के खिलाफ लातेहार पुलिस को बड़ा सफलता। लातेहार में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में सीआरपीएफ को रविवार को बड़ी सफलता हाथ लगी है। बताया जा रहा है कि लातेहार जिला के छिपादोहर थाना क्षेत्र के चातम जंगल में छापेमारी अभियान चलाया जा रहा था। इसी दौरान पुलिस को देसी पिस्टल, सिलेंडर, टिफिन और केन बम समेत अन्य विस्फोटक मिले हैं। बरामद विस्फोटकों को सीआरपीएफ के बम निरोधक दस्ता ने निष्क्रिय कर दिया। जानकारी के अनुसार सीआरपीएफ की 214वीं बटालियन के कमांडेंट केडी जोशी के निर्देश पर लातेहार जिले के छिपादोहर थाना क्षेत्र के चातम जंगल में छापेमारी अभियान चलाया जा रहा था। Jharkhand में खासरा की स्थिति चिंताजनक, नौ बच्चों की मौत। Jharkhand में खासरा की स्थिति चिंताजनक है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक पूरे देश में खासरा के प्रकोप के जितने मामले सामने आए हैं उनमें से आधे से अधिक Jharkhand के ही हैं। बता दें, यहाँ खासरा से मरने वाले बच्चों की संख्या भी देश में हुई कुल मौतों के मुकाबले साठ प्रतिशत से अधिक है। राज्य में संताल परगना में खसरा का प्रकोप सर्वाधिक है। नवंबर के अंतिम सप्ताह में ही गिरिडीह जिले में खसरा से दो बच्चों की मौत हुई है।
वहीं पूरे राज्य में अब तक बात करें तो नौ बच्चों की मौत हो चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के सूत्रों के अनुसार वर्ष 2022 में Jharkhand खसरा से सबसे ज़्यादा प्रभावित राज्य रहा है। इस साल पूरे देश में खसरा के कुल 230 मामले सामने आए हैं। इनमें से 120 मामले अकेले ही Jharkhand में पाए गए हैं। Jharkhand में नए साल से प्रीपेड मोड में काम करने लगेंगे स्मार्ट मीटर। राजधानी में जनवरी से स्मार्ट मीटर प्रीपेड मोड में काम करने लगेंगे। पहले चरण में पायलट प्रोजेक्ट के तहत लगाए गए एक हज़ार मीटर को प्रीपेड स्मार्ट मीटर में बदला जाएगा। इसकी शुरुआत 10 जनवरी से की जाएगी। बता दें, जेबीवीएनएल के आईटी सेल ने डेटा सैंपल सर्वे रिपोर्ट को सही पाया है, जिसके बाद प्रोजेक्ट को हरी झंडी मिल गई है। Ranchi के अपर बाजार, मेन रोड व कांके रोड स्थित अन्य क्षेत्रों में स्मार्ट मीटर लगाने का काम शुरू हो चुका है। शहर के अंदर कुल साढ़े तीन लाख स्मार्ट मीटर लगाए जाने हैं। पहले चरण में पैंतालीस हज़ार स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे। Ranchi के सिल्ली में तीन दिवसीय गूंज महोत्सव। गूंज महोत्सव की तैयारी पूरी कर ली गई है। राज्य के राज्यपाल रमेश बैस महोत्सव का उद्घाटन रविवार को Jharkhand आंदोलन के प्रणेता विनोद बिहारी महतो की पुण्यतिथि पर करेंगे। समारोह 20 दिसंबर तक चलेगा। राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री सह विधायक सुदेश कुमार महतो समेत कई लोग समारोह में शिरकत करेंगे। महोत्सव के उद्घाटन के अवसर पर राज्यपाल पुस्तकालय समेत कई जन कल्याणकारी योजनाओं की शुरुआत भी करेंगे। बता दें, पहले दिन उद्घाटन कार्यक्रम में क्षेत्र के विभिन्न स्कूल की पंद्रह सौ लड़कियां एक साथ नृत्य करेंगी। शनिवार को स्टेडियम परिसर में स्कूली छात्राओं ने सामूहिक नृत्य का भी अभ्यास किया है। 26 जनवरी तक आंदोलनकारियों की मांग पूरी नहीं हुई तो होगा उलगुलान। जिन आंदोलनकारियों की बदौलत Jharkhand अलग हुआ है, उन आंदोलनकारियों को वर्तमान सरकार भूल गई है। आज इस राज्य में सबसे अधिक हाशिए पर राज्य के आंदोलनकारी ही है। उक्त बातें पूर्व सांसद शैलेंद्र महतो ने शनिवार को बिहार क्लब में कही। वे Jharkhand आंदोलनकारी मोर्चे के केंद्रीय समिति की बैठक को संबोधित कर रहे थे। महतो ने कहा है कि झामुमो में जब तक गुरु जी का राज रहा, उनके आसपास हमेशा ऐसे लोग रहे जो Jharkhand हित को सर्वोपरि मानते थे। आज हालत यह हो गई है कि सारे Jharkhand विरोधी लोग सत्ता सिर पर बैठे हुए हैं। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि यह सरकार आंदोलनकारियों की मांगों को लेकर कितनी गंभीर है। श्री महतो ने कहा है कि अगर सरकार 26 जनवरी 2023 तक आंदोलनकारियों की मांगों को पूरा नहीं करती है तो फिर 26 फरवरी को एक और उलगुलान की घोषणा की जाएगी। इस बार सरकार से ही आर पार की लड़ाई लड़ी जाएगी। भारत जोड़ो यात्रा में टाना भक्तों सहित सैकड़ों कार्यकर्ता हुए शामिल। Ranchi जिला महानगर एवं ग्रामीण कांग्रेस कमेटी के तत्वावधान में शनिवार को शहीद चौक स्थित शहीद स्थल से कोकर स्थित भगवान बिरसा मुंडा समाधि स्थल तक भारत जोड़ो यात्रा निकाली गई। यात्रा में शामिल टाना भगत व कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता ढोल मांदर बजाते जोड़ो जोड़ो भारत जोड़ो, नफरत छोड़ो भारत जोड़ो आदि नारा लगाते चल रहे थे।
बिरसा समाधि स्थल में सभा की गई, जिसे संबोधित करते हुए प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि देश को हमने बनाया है तो बचाने की जिम्मेदारी भी हमारी है। नफरत के कारण समाज टूट रहा है, बेरोजगारी के कारण युवा परेशान हैं। निकम्मी केंद्र सरकार से निजात दिलाने, महंगाई पर काबू पाने और नफरत पर काबू करने के मकसद से भारत जोड़ो यात्रा शुरू की गई है। रबिका पहाड़ीन मर्डर केस में मामा का घर सील। Jharkhand के साहेबगंज जिले के बोरियो में दिल्ली के श्रद्धा वालकर हत्याकांड जैसी वारदात को अंजाम दिया गया है। बाईस वर्ष की आदिम जनजाति रबिका पहाड़ीन की कटर से बारह टुकड़े में काटकर हत्या कर दी गई है। बता दें, Ranchi से फोरेंसिक टीम जांच करने के लिए बोरियो पहुंच गई है और जांच में जुटी है। मृतका के पति दिलदार अंसारी के मामा मोइनुल हक के घर से पुलिस को धारदार हथियार, खून से सनी शर्ट व गंजी, एक मृतका की चप्पल मिली है। पुलिस ने घर को सील कर दिया है। साहेबगंज एसपी ने बताया है कि मृतका के शव का कुछ भाग अभी भी नहीं मिला है। पति को हिरासत में लेकर जांच जारी है। खेल को बढ़ावा देने के लिए बनेगी खेल नीति। गुमला उपायुक्त गुमला डीसी सुशांत गौरव की अध्यक्षता में शनिवार को खेल मद से संबंधित समीक्षा बैठक हुई। बैठक में खेल मद में प्राप्त आवंटनों से किए जाने वाली कार्यों की समीक्षा की गई। उपायुक्त ने जिले में खेल को बढ़ावा देने के लिए खेल नीति बनाने पर जोर दिया। इसके साथ ही क्रिकेट एवं अन्य खेलों को लेकर भी बच्चों के बीच टूर्नामेंट करवाने की बात कही। उन्होंने जल्द ही क्रिकेट मैच कराने का निर्देश दिया है। बता दें, गुमला डीसी ने जल्द ही एक क्रिकेट मैच का आयोजन कराने का निर्देश दिया। इसके साथ ही क्रिकेट से संबंधित सभी खेल सामग्रियों को स्पोर्ट बैंक में रखने तथा एथलेटिक्स, हॉकी व क्रिकेट आदि खेलों के लिए भी मैदान बनाने की बात कही है। हजारीबाग में मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना का बुरा हाल। Jharkhand के हजारीबाग जिले में पशुपालकों को दो वर्षों से मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना का लाभ नहीं मिल रहा है। प्रत्येक वित्तीय वर्ष में मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना के तहत किसानों को गाय, बकरी, सुअर, मुर्गी, बतख व अन्य पशुपालन कार्य के लिए सरकार की ओर से अनुदान राशि मिलती है। बता दें, वित्तीय वर्ष 2020-21 और 21-22 में लाभुकों का चयन किया गया। हजारीबाग के पशुपालकों के बैंक खाते में मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना के दो पॉइंट पाँच जीरो करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इस कारण किसान लाभ नहीं उठा पा रहे। कारण यह है कि 50 प्रतिशत राशि सरकार और 50 प्रतिशत राशि पशुपालकों को देनी है। वहीं सरकार की ओर से चयनित एजेंसी से ही पशुओं की खरीदारी होनी है। किस प्रकार से पशुओं को रखा है, उनकी देखभाल कैसे की जानी है, इसके बारे में भी पशुपालकों को प्रशिक्षित किया जाना है। हर महीने आठ महिलाएं हो रही दुष्कर्म की शिकार। केंद्र व Jharkhand सरकार शहरी क्षेत्र की महिलाओं पर हो रहे जुल्म व अत्याचार से मुकाबला करने के लिए महिलाओं को सबल बनाने के दिशा में बड़ी पहल करने जा रही है।
इसके लिए शहर के तीनों नगर निकायों में महिला स्वयं सहायता समूह के सदस्यों को साथ में लेकर नई चेतना पहल बदलाव के कार्यक्रम से उन्हें जागरूक किया जाएगा। बता दें, जमशेदपुर अधिसूचित क्षेत्र समिति की विशेष पदाधिकारी संजय कुमार व जमशेदपुर के नगर मिशन प्रबंधक विद्या कुमारी ने बताया है कि नई चेतना पहल बदलाव कार्यक्रम की शुरुआत जल्द ही की जाएगी। इसके लिए रैली, नुक्कड़ सभा के माध्यम से गली गली जाकर महिलाओं को उनके अधिकार की जानकारी दी जाएगी। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.